आज हम बनाएंगे बहुत ही पॉपिलर नॉर्थ इंडियन डिश बटर चिकन पहले प्रिपेर कर लेंगे इसकी बटर मसाला ग्रेवी वेजिटेरियन्स इस ग्रेवी में आड़ कर सकते हैं पनीर टू मेक पनीर बटर मसाला तो सबसे पहले हम फ्लेम ओन करेंगे और उस पर र अब हम इसमें आड़ करेंगे कुछ खड़े मसाले, दो लॉंक, एक इंच दालचीनी, एक मूटे इलाईची और दो हरी इलाईची इस ग्रेवी में बहुत अच्छा फ्लेवर देगी तो इसे जरूर आड़ करें मसालो को हम लाइटली स्टर कर लेंगे, अब हम इसमें एड़ करेंगे दो से तीन रफ्ली चॉप्ट अनियन्स प्यास को हम हलका सा स्टर कर लेंगे जब तक ये ट्रांस्पेरनेट न हो जाए अब इसमें एड़ करेंगे पांच से छे कर लियां लैसुन की और आदा इंच अद्रक इसमें मैं डाल रही हूँ एक हरिमिज, ये बिलकुल आप्शनल है, अगर आपको तीखापन पसंद हो तो आप इस पॉइंट पर हरिमिज एड़ कर सकते हैं इसमें एड़ करें अब मैंने 10 से 15 काजू, काजू एड़ करने से हमारी ग्रेवी थेख होगी और काफी रिच टेस्ट आएगा अब इसमें डाले मैंने 5-6 टेमाटर, टेमाटर को हम अच्छे से कूक करेंगे जब तक टेमाटर पकना जाएं या अच्छे से मशीनो हो जाएं तब तक आप इसे पका दे रहें तक टेमाटर अब अच्छे से कल गए हैं तो हम फ्लेम को आफ कर देंगे इस मसाले को अब हम ठंडा होने रख देंगे इसमें से मैं निकाल लूँगी जो हमारे बड़े मसाले थे जैसे दालचीनी और बड़ी लाची का छिलका फिर इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में हम ग्राइंड कर लेंगे अब देंगे हम हमारी ग्रेवी को एक फाइनल टाच इसमें मैंने एड़ किया है वान डिबल स्पून ओयल एक तेजपता एक हरीमिज और अब एड़ करेंगे हम इसमें बटर बटर चिकन में जितना जादा बटर होगा उतना ही टेस्टी बनेगा लेकिन आप उतना ही बटर आड़ करें जितना कि आपकी हैल्द अलाओ करें इसमें आड़ कर तूंगी मैं ग्राइंड किया गया मसाला आप चाहें तो इस मसाले को चन्नी से चान कर भी डाल सकते हैं इससे ग्रेवी और भी जादा स्मूध बनेगी लो फ्लेम पर हलके हाथ से ग्रेवी को हम थोड़ा सा स्टर करेंगे और पका लेंगे इसमें मैंने एड़ किया है अब हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा चिकन मसाला चिकन मसाला बिल्कुल आप्शनल है अगर आपके पास ना हूँ तो आप इससे अवाइड कर सकते हैं ग्रेवी का टेस्ट अपने आप में बहुत अच्छा बनेगा अब इसमें एड़ करेंगे हम सॉल्ट इसे चिसे मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे अराउंड वान फॉर्थ टी स्पून शुगर चीनी डालने से ग्रेवी में हलकी सी मिठास आएगी मिल्कुल रेस्टरान स्टाइल हमारी बटर मसाला ग्रेवी बनेगी ये ग्रेवी सफिशेंट है अराउंड 800 ग्राम्स टू 1 केजी चिकन के लिए चिकन को मैंने प्रेशर कुकर में बॉयल करके यूज किया है अब हम इसे 5 मिनट तक लो फ्रेम पर पकाएंगे और गानिश करेंगे थोड़ी सी फ्रेश क्रीम के साथ इसके उपर एट किया है मैंने थोड़ी सी कसूरी मेती कसूरी मेती इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देगी अगर आपके पास वो नहीं है तो आप अट कर सकते हैं फ्रेश धनिया तो हमारा बटर चिकन अब तैयार है अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी हो प्लीज इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें